भरपूर गर्मियों का मौसम चल रहा है और हमें भी तैयारी कर देनी चाहिए अपने गुड़हल के पौधे पर बहुत ज़्यादा फूल लेने की। आज हम बात कर रहे हैं गुड़हल के पौधे की और आज हम आपको एक ऐसे फर्टिलाइज़र के बारे में बताऊंगा जिससे कि आप अपने गुड़हल के पौधे पर बहुत ज़्यादा फूल ले सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। ये जो दो गुड़हल के पौधे हैं और इन पर देखिए दोनों पौधों पर दो दो फूल खिले हुए हैं और देखिए कई सारे इन पर बड्स भी आए हुए हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आपने भी ये पौधे लगाए हैं और पर फूल और कलियाँ बिल्कुल नहीं आ रही हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा एक ऐसे फर्टिलाइज़र के बारे में जो कि Organic fertilizer होगा और आपके पौधे पर बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से काम करेगा और पौधे के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो वो के, किस तरीके से बनाया जाएगा तो मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों, उसके बारे में अब जान लेते हैं। फर्टिलाइज़र बनाने के लिए हमने यहाँ पर प्लास्टिक के बर्तन का यूज किया है और इसमें हमने 300 ग्राम पानी लिया हुआ है। अब ये जो चीज़ है इस प्लेट में आप देख सकते हैं, ये हमने 20 ग्राम सरसों खली ली हुई है। इसे हम अपने गुड़हल के पौधे में आसानी से यूज कर सकते हैं। करने का तरीका क्या है वो मैं आप लोगों को पूरा बताऊंगा। तो जो 20 ग्राम सरसों खली ली है, इसे हम 300 ग्राम पानी में भिगो देंगे। तो चलिए जल्दी से हम इस 20 ग्राम सरसों खली को इस पानी के अंदर डाल देते हैं। हमने यहाँ पर 20 ग्राम सरसों खली इस पानी में डाल दी है और एक बार हम अच्छी तरीके से इसे हिलाएंगे। हिला देने के बाद में दोस्तों इसे हमें ऊपर से किसी भी चीज़ से कवर नहीं करना है, इसे ऐसे ही खुला हमें छोड़ देना है, जिससे कि ये फर्टिलाइज़र बनके तैयार हो जाएगा। और लगभग ये चीज़ हमें रखनी है 48 घंटे ऐसे ही हमें पूरे 48 घंटे से ऊपर हो चुके हैं और ये हमारा जो फर्टिलाइज़र है बनके अब तैयार हो चुका है। अब इस फर्टिलाइज़र को हम अपने पौधे में बहुत ही आसान तरीके से यूज कर सकते हैं। दोस्तों 20 ग्राम सरसों खली हमने 300 ग्राम पानी में मिलाई हुई थी। अब इसमें हम आधा लीटर पानी से ऊपर और इसमें डाल देंगे, जिससे कि हम पानी में से डाइल्यूट कर लें और उसके बाद में हम अपने पौधे में थोड़ा-थोड़ा डालें तो पौधे इससे बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे और पौधा ज़्यादा भी आपको फूल देगा। तो ये सबसे नॉर्मल तरीका है पौधे पर फूल लेने का।
अब हम जान लेते हैं गुड़हल के पौधे की केयर के बारे में कि गर्मियों के मौसम में हमें गुड़हल के पौधे में क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए पौधे पर। तो पौधे पर बहुत ज़्यादा बड़े फूल लेने के लिए हमें पौधे में पानी टाइम टू टाइम देना है। यदि हम पौधे में पानी एक से दो दिन भी लेट किया तो जो हमारा पौधा विकास करता है वो सभी जो एनर्जी पौधा उठाता है वो धूप के कारण उस पौधे की सभी एनर्जी ख़त्म हो जाती है। तो आपको ध्यान रखना है कि पौधे में पानी अवश्य देना है टाइम पर, आपको बस ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो अब हम चलते हैं इस फर्टिलाइज़र को पौधों में डाले देते हैं और इस फर्टिलाइज़र का प्रयोग आप अपने पौधे में दस दिन बाद यूज करें तो आपके पौधे बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे और बहुत ज़्यादा फूल देंगे। उम्मीद है ये आपको हमारी वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। Thank you.